Hello friends, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आजकल हम लोग गार्डन को सारा दिन प्लांट लगाने में और ठीक ठाक करने में लगे हुए हैं। आज मैं हैंगिंग प्लांट तैयार करूँगी। उसके लिए चलिए पहले मिट्टी बना लेती हूँ। एक गोबर खाद में एक हिस्सा ली हूँ और गार्डन सॉइल इसमें रेत पहले से मिला के रखी हूँ, बेल्डरिंग मिट्टी बनाकर और कोकोपीट एक हिस्सा ले रही हूँ। कोकोपीट मिलाना ज़रूरी होता है क्योंकि पानी को होल्ड करके रखता है। हैंगिंग पॉट जब हम लोग हैंग करते हैं उसमें पानी गर्मी बहुत ज़्यादा लगता है, इसीलिए कोकोपीट मिलाकर लगाने से पानी होल्ड करके रखता है। थोड़ा फंगी साइज़ मिला दे रही हूँ। अगर आपके पास फंगी साइज़ नहीं हो तो हल्दी पाउडर मिला सकते हैं। इस तरह सबको मिलाकर पॉट में भर लेना है। देखिए सबको मिला लिया। पॉट भरने के पहले मैं इस तरह नारियल के छिलके रखती हूँ, उसको इस तरह रख देती हूँ नीचे। देखिए इस तरह रख देती हूँ, या पेपर या सूखे पत्ते भी रख सकते हैं। उसके बाद मिट्टी भर लीजिए। हैंगिंग पॉट में लगने वाला बहुत सारे प्लांट होते हैं, जो आपके पास हो उसका कटिंग लगा सकते हैं। नर्सरी में भी अभी मिल जाएँगे, वो ज़्यादा दाम में भी नहीं मिलेंगे, सस्ते में ही मिलते हैं, तीस चालीस से शुरू होते हैं। देखिए इस तरह मैं भर कर उसके बाद प्लांट लगाऊँगी। अपने ही गार्डन से इतने सारे आपके प्लांट मिल जाएँगे जिसके कटिंग लगा लगा कर ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं। गर्मी के लिए हैंगिंग पॉट तैयार अभी से करेंगे तो गार्डन में हैंग किए हुए बहुत खूबसूरत लगता है। देखिए मैंने भर लिए हैं। भरने के बाद इसमें मैं एस्पेरागस लगाऊँगी। ये देखिए ये भी प्लांट बहुत खूबसूरत लगता है हैंगिंग पॉट्स में। ये डिवाइड करके ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं। पॉट में भी, हैंगिंग पॉट में भी खूबसूरत लगता है। अगर आपके पास नहीं हो तो ये नर्सरी में छोटा से छोटा पॉट में लगे हुए प्लांट तीस या चालीस रुपये में मिल जाएँगे। और एक प्लांट लाएँगे और उससे ढेरों सारे प्लांट बना लेंगे। और ये डॉलर प्लांट है, पेनी वर्थ, इसको भी हैंगिंग पॉट में लगा सकते हैं। बहुत खूबसूरत लगता है, लेकिन इसमें पानी बहुत ज़्यादा लगता है। इसमें पानी इतना ज़्यादा लगता है जब सुबह शाम पानी भी देंगे तो प्लांट ख़राब नहीं होंगे। दूसरे प्लांट में तो हम लोग ज़्यादा पानी देते हैं तो ख़राब होते हैं, लेकिन इसमें पानी बहुत ज़्यादा दीजिए। सुबह शाम गर्मी में पानी दीजिए, ऊपर से शावर कीजिए तो बहुत खूबसूरत लगेगा। बहुत जल्दी ये पॉट भर जाता है और खूबसूरत लगता है। इस तरह पेनी वर्थ एक कटिंग भी लगा देंगे तो पॉट बहुत जल्दी भर जाता है, बहुत जल्दी ये पेनी वर्थ फैलता है। और ये वाला स्वीट पोटैटो है, स्वीट पोटैटो हम मैचिंग करके लगाएँगे, ग्रीन वाले लीव्स वाले, पर्पल वाले, तो बहुत खूबसूरत लगता है। हैंगिंग पॉट के लिए तो बिल्कुल परफेक्ट ये प्लांट है। हैंगिंग पॉट में लगाने से इतने खूबसूरत लगते हैं जब इसकी बेल लटकी हुई रहती है। मेरे पास दो कलर का है, अगर आपके पास दो कलर हो तो मैचिंग करके लगाइए। देखिए मेरे पास ये वाला कलर है, पर्पल वाला, छोटा से छोटा कटिंग लगाएँगे तो बहुत जल्दी ये पॉट्स भर जाता है। और जितने सारे मैं कटिंग लगा रही हूँ, हैंगिंग पॉट तैयार कर रही हूँ, तो थोड़े दिन इसको शेडी एरिया में रखना है, एक दो दिन तक। जब रूट्स बन जाती है तब हम लोग उसको धूप में रखते हैं, सुबह का एक घंटा, शाम का एक घंटा। और ये जालीदार टोकरी है, इसमें इस तरह के कपड़े डाल दीजिए या जो थैले आते हैं कपड़े वाले मार्केट में मिलते हैं, वो वाला थैला भी काट के लगा सकते हैं। जूट वाले बोरी काट कर भी इस तरह और जालीदार टोकरी में इस तरह कपड़े बिछाकर अब हैंगिंग पॉट बना सकते हैं। मेरे पहले हैंगिंग पॉट बने हुए थे, सब का प्लांट खराब हो गया था, इसलिए मैंने इसमें देखिए थोड़ा मोटा कपड़ा बिछा दे रही हूँ ताकि मिट्टी नहीं गिरेगा। इसमें भी मिट्टी भरकर मैं प्लांट लगाऊँगी। बहुत सारे इस तरह पॉट जो खाली हो गए हैं, कितने प्लांट डोरमेंसी में चले गए हैं, उसको अभी हम लोग ठीक ठाक करने में लगे हुए हैं, खाद देने में, प्रूनिंग करने में। अभी का मौसम जो है परफेक्ट मौसम है, पौधे को खाद देना, प्रूनिंग करना, कटिंग लगाना। कटिंग लगाकर अभी मार्च के महीने में ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं गार्डन में। जैसे जैसे धूप निकल रही है वैसे वैसे प्लांट्स की ग्रोथ बढ़ती जा रही है और बहुत खूबसूरत लग रहा है गार्डन। धीरे धीरे ठंड में तो सब डोरमेंसी में चले गए थे। ये देखिए ये वाला प्लांट कितना खूबसूरत लगता है, ट्रेंगल हार्ट मोतियों के जैसे इस तरह बेल लटके हुए कप में लगे हुए हैं। इसमें से थोड़ा थोड़ा कटिंग इसमें लगा दे रहे हूँ, बहुत जल्दी ये भर जाएगा। थोड़ा सा भी कटिंग लगाने से पॉट बहुत जल्दी भर जाता है और ये भी हैंगिंग पॉट में ब्यूटीफुल लगता है, एकदम खूबसूरत लगता है जब लटके हुए इसकी बेल रहती है। तो इसमें मैं वंडरिंग जीव लगाऊंगी। वंडरिंग जीव भी कितने कलर में होते हैं, मेरे पास दो कलर का है, एक सिर्फ ग्रीन कलर के पत्ते वाले होते हैं और देखिए इसमें सेट बने हुए हैं, ये भी कटिंग से मैं तैयार की हूँ। और ये पर्पल कलर का है, ये भी बहुत खूबसूरत लगता है हैंगिंग पॉट में। वंडरिंग जीव भी लगाकर आप हैंगिंग पॉट में तैयार कर सकते हैं। पॉट में भी अच्छा लगता है, हैंगिंग पॉट में भी खूबसूरत लगता है। छोटा से छोटा कटिंग इस तरह लगाएंगे, बहुत जल्दी टोकरी भर जाता है। नीचे के लीव्स हटा दीजिए और इस तरह कटिंग लगा दीजिए। ये तो हैंगिंग पॉट में जब लगाएंगे जगह जगह इसकी कटिंग गिर जाता है अपने आप ही, इसकी बेल तो अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं, वहीं से रूट्स बन जाता है। एक ट्रेंगल हार्ट, टट्टन वाइन और ये वंडरिंग जीव जहाँ जहाँ गार्डन में गिरता है वहीं से ये रूट्स बन जाती है, अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। इतना खूबसूरत ये प्लांट होता है और रूट्स अपने आप ही ये ग्रो होते हैं। इस तरह इसको भी दो चार दिन तक शेड एरिया में रख दीजिए। जब रूट्स बन जाए तब इसको सुबह या शाम के एक दो घंटा मिल जाएगा तो अच्छा ग्रोथ होता है। अगर ज़्यादा धूप में रखेंगे तो इस ये भी बर्न होने लगता है, जलने लगता है। और ज़्यादा शेड एरिया में रखेंगे तो ग्रीन ग्रीन सा लीव हो जाता है और थोड़ा धूप लगने से इस कलरफुल इसका लीव्स आता है, पर्पल कलर हो जाता है। देखिए इस तरह हैंगिंग पॉट तैयार कीजिए। अभी का मौसम बहुत अच्छा मौसम चल रहा है हैंगिंग पॉट तैयार करने का, कटिंग तैयार करने का। ढेरों सारे कटिंग लगा लगा के अपने गार्डन में तैयार कीजिए। और बेबी सनरोज ये भी मैं कटिंग से लगाई हूँ, इसको भी लगा सकते हैं। बेबी सनरोज में छोटा सा कटिंग मुझे मिला है, वो लगाई हूँ, अभी बड़े नहीं हुए हैं। जब बड़े हो जाएंगे तो उसको भी मैं एक प्लांट से धीरे धीरे ढेर सारे प्लांट बनाऊंगी। और इसमें मैं टटन वाइन लगा रही टटन वाइन भी इतने फैलते हैं, इतने फैल जाएँगे आपको गर्मी में या बरसात में तो इसको उखाड़ उखाड़ को फेंकना पड़ता है। मेरे गार्डन में इतने फैल गए थे, इसे मुझे उखाड़ उखाड़ कर फेंकना पड़ा है, लेकिन अभी डोरमंसी में सब प्लांट चले गए थे, सब खराब हो गए थे और ये अपने आप ही जगह जगह से ये ग्रो हो रहे हैं, उग रहे हैं पॉट में। इसको भी हैंगिंग पॉट में लगाइए, जब ये लटके हुए अच्छे लगते हैं, जब लटकने लगते हैं टटन वाइन की बेल बहुत खूबसूरत लगता है। इसको कुछ नहीं करना, इस तरह मिट्टी में बिछा दीजिए और पानी डालना मत भूलिए, पानी तो एक बार डालना ही पड़ेगा। कोई भी प्लांट लगाते हैं तो एक बार फुल पानी डालना ज़रूरी होता है। अभी हमारे यहाँ मौसम थोड़ा ठंड ठंड हो रही है, हवा चल रही है, बादल भी गरज रहा है, कब बारिश आ जाएगा पता नहीं। और इसमें लगा रही हूँ मैं छोटा टटन वाइन, छोटा लिप्स वाले टटन वाइन का, ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। इतना खूबसूरत होता है और इतना घना हो जाएगा बहुत जल्दी। इसको भी लगाने में ज़्यादा परेशानी नहीं, इस तरह आप मिट्टी में सीधे इस तरह रख दीजिए, ये भी बहुत जल्दी बास्केट भर जाती है। देखिए पॉट में भी लगाइए तो बहुत जल्दी ये भर जाता है, बहुत खूबसूरत इसका शेप भी दे सकते हैं टट्टन वाइन का, ये छोटा लिप्स वाले का बहुत खूबसूरत लगता है गार्डन में। देखिए इसको भी मैं छोटा छोटा कटिंग इस तरह सीधे डाल दे रही हूँ, उसके बाद पानी डाल दूँगी। देखिए जेट प्लांट का भी कटिंग लगा सकते हैं, जेट प्लांट की कटिंग में लगाई हूँ, स्पाइडर प्लांट का लगा सकते हैं, मनी प्लांट लगा सकते हैं। देखिए हमारे यहाँ बूंदा बूंदी बारिश भी शुरू हो गया, अभी मौसम बहुत बारिश के जैसे हो गए हैं, बारिश भी शुरू हो गई, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ। जब तेज़ बारिश होगा तो इसमें अपने आप पानी पड़ जाएँगे, बारिश नहीं होगी तो मैं पानी फुल पानी डालूँगी। लेकिन अभी बूंदा बूंदी बारिश शुरू हो गया, आपको दिखाई भी दे रहा होगा हमारे यहाँ बारिश का मौसम सुबह से था, बारिश भी शुरू हो गया है। कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगे तो लाइक करिए, फिर सब्सक्राइब करिए। आप लोग भी इस तरह हैंगिंग प्लांट तैयार कीजिए। कटिंग मिल जाए तो आप कटिंग से लगाइए, नहीं तो नर्सरी में अभी जाएंगे तो तीस चालीस रुपये में प्लांट मिल जाएंगे, ज़्यादा महंगे अभी नहीं मिलेंगे। इस तरह आप लोग भी हैंगिंग पॉट तैयार कीजिए। अभी हम लोग गार्डन में ढेरों सारे प्लांट लगाकर तैयार कर रहे हैं। Thank you.